गुरूगराम में देरात खूनी खेल खेला गया जिसमें एक यूवती की हत्या कर दी गई मामला गुरूगराम के बस टैंड सिटी होटल पॉइंट का है जहां होटल के मालिक ने अपनी ही दोस्त की हत्या कर दी हालाकि पुलिस ने आरोपी अभिजीत को गिर्फतार कर लिया है लेकिन अभी तक मृतिका दिव्या पहुजा का शव बरामत नहीं हुआ है सेक्टर 14 थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर कारवाई शुरू कर दी है 27 वर्षिये मृतिका दिव्या गुरूगराम के बलदेव नगर की रहने वाली थी और हत्यारे की दोस्त थी वही CCTV में भी आरोपी कैद हैं जिसमें साफ देखा जा सकता है कि आरोपी मृतिका के शव को ले जाते हुए दिख रहे हैं गुरूगराम पुलिस ने मौके पर होटल से आरोपी अभीजीत को काबू किया आरोपी अभीजीत दिल्ली के साउथ हेक्स का रहने वाला है सूतरों के मुताबिक शव को आरोपी पंजाब की तरफ ले कर गए हैं आरोप है कि एक जनवरी को दिव्या पहुजा हत्या आरोपी अभीजीत सिंग के साथ घूमने गई थी और फिर अभीजीत और एक अन्य के साथ दो जनवरी की सुभा चार बच कर पंदरा मिनट पर गुरू ग्राम के सिटी पॉइंट होटल में पहुँची थी और दो जनवरी की रात अभीजीत सिंग ने अपने अन्य साथियों संग मिलकर दिव्या की हत्या को अंजाम दिया और फिर उसके शव को अपनी बीम डव्यो गारी में डाल टिकाने लगाने के मकसद से दो अन्य साथियों को दस लाख रुपे दिये तब से अभी तक पुलिस को ना तो दोनों आरूपी मिले और ना ही मृतिका का शव करके सिसी टीव फुटेज को खंगाडा तो अपराध की ओने की पुष्टी ओने पर अभियोग अंकित किया गया है और आगे अभी इन्वस्टिकेशन की जारी है जिसमें क्राइम टीम भी इसमें हर पहलूपे बारिक किसे अनुसंदान कर रही है तिव्या नाम की लड़की बाकी इन्वस्टिकेशन के बारे में ज्यादा अभी नहीं तो पूरा खुलासा मेडिया पर बारी के मातम से आपको बतादे की दिव्या पहुजा गुरू ग्राम के मोस्ट वांटेड और इनामी बदमाश गैंक्स्टर संदीब गाडोली की गर्ल्फरेंड थी गैंक्स्ट दिव्या पहुजा मुख्या अरोपी थी और पिछले 7 साल से जेल में बन थी जुलाई 2023 में दिव्या को बॉंबे हाई कोट ने जमानत दी थी हाला कि गुरू ग्राम पुलिस की तमाम टीमें शव की तलाश में जुटी हुई हैं देखने वाली बात जरूर होगी कि कब तक इस पूरे मामले का खुलासा करेगी